Hello everyone, welcome back to the channel. स्वागत है आपका आपके फेवरेट चैनल Indo Pathshala में। तो जैसा कि आप सभी को पता है आईपीएल 2023 जो है समाप्त हो चुका है। तो यहाँ से जो भी इंपॉर्टेंट प्रश्न हमारे एग्जाम के लिए बन सकते हैं उन सबको हम इस वीडियो में कवर करने वाले हैं। देखो टॉप एमसीक्यू मैं आपको कराऊंगा, साथ साथ में जो भी इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं उन सबको मैं बताने वाला हूँ। प्लेयर्स की मैंने फोटोज़ भी लगा दी है जिससे आपको जो है पहचानने में आसानी हो। तो आइए देखते हैं कंप्लीट वीडियो, कौन सी टीम चैंपियन बनी है, किसे पर्पल कैप मिला, कौन से खिलाड़ी को ऑरेंज कैप मिला है, कौन जो है मोस्ट वैल्यूएबल प्लेयर बने हैं, सब कुछ इस वीडियो में हम कवर करेंगे। लेक्चर कंटिन्यू करते हैं। सबसे पहला प्रश्न है आपके लिए कि in which stadium was the final match of IPL 2023 be played. तो आईपीएल का जो फाइनल मैच है वह किस स्टेडियम में खेला गया है? तो इस स्टेडियम का नाम है नरेंद्र मोदी स्टेडियम। कहाँ पर है ये? अहमदाबाद के गुजरात में है। यहाँ पर देखो, अच्छा एक चीज़ आपको इस बार जो है ना याद रखनी है जो कि काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। पहले जो है आईपीएल का फाइनल मैच जो है वो होने वाला था 28 मई 2023 को, लेकिन इस दिन जो है बारिश हो गई, ठीक है। तो इसके बाद जो एक रिजर्व डे रखा गया, यानी अगले दिन जो है 29 मई 2023 को ये मैच कराया गया, ठीक है। हालांकि बारिश तो 29 मई को भी हुई, लेकिन जो है फर्स्ट इनिंग समाप्त होने के बाद बाद में जो है 12 बजे के बाद जो है दोबारा जो है सेकेंड इनिंग स्टार्ट हो गई थी, ठीक है। तो 29 मई को जो है फाइनल मैच खेला गया है, ये आपको याद रखना पड़ेगा। बात करें नरेंद्र मोदी स्टेडियम की, तो यह जो है विश्व का सबसे बड़ा क्रिकेट स्टेडियम है, याद रखिए। दूसरे नंबर पर जो है वर्ल्ड का लार्जेस्ट क्रिकेट स्टेडियम वो है मेलबोर्न क्रिकेट ग्राउंड ऑस्ट्रेलिया का। And third largest cricket stadium जो है क्रिकेट का वह जयपुर में अभी बन रहा है, तो ये भी आपको याद रखना है। इसके बाद है which team won the IPL 2023 title. तो आईपीएल 2023 का खिताब किस टीम ने जीता है? मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न, ये प्रश्न आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। खिताब किसने जीता, किसे हरा के जीता, purple cap, orange cap, most valuable player, ये जो है खास करके प्रश्न पूछे जाते हैं। स्पॉन्सर कौन सा रहा है इस बार, सब देखेंगे हम, ठीक है। तो 2023 का जो खिताब है वो जीत लिया चेन्नई सुपर किंग्स ने, माही की टीम ने जीता है इस खिताब को। यहाँ पर देखिए कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स आपके लिए है। देखो चेन्नई सुपर किंग्स ने तो गुजरात टाइटंस को हरा दिया है, एंड ये जो है सीएसके का पांचवा खिताब है आईपीएल का। एंड गुजरात को जो है सीएसके ने 5 विकेट से फाइनल में हराया। अच्छा पांचवा खिताब है तो यहाँ से एक इंपॉर्टेंट फैक्ट ये आपको याद रखना है कि पहले देखो एमआई जो है ना मुंबई इंडियंस, वो सबसे ज़्यादा खिताब जीतने वाली टीम थी, लेकिन अब जो है सीएसके भी जो है इसकी बराबरी में आ चुका है 5 खिताब के साथ। यानी Mumbai Indians and Chennai Super Kings दोनों के पास जो है 5 टाइटल्स है आईपीएल के, तो दोनों टीम जो है बराबरी पर अब आ चुकी है। जो भी टीम जीतती है उसको कैश प्राइज कितना मिला, तो सीएसके को जो है यहाँ पे 20 करोड़ का जो है कैश प्राइज मिला है, ये आपको याद रखना है, मोस्ट इंपॉर्टेंट। इसके बाद देखते हैं यहाँ पर देखो लास्ट सिक्स इयर्स के मैंने जो है चैंपियंस के नाम लिख दिए हैं। इस बार को तो देख लिया चेन्नई ने जीता है। 2022 का खिताब जीता था गुजरात टाइटंस ने, याद रखिए। 2021 का खिताब जीता था चेन्नई सुपर किंग्स ने। 2020 का जीता था मुंबई इंडियंस ने। 2019 का भी मुंबई इंडियंस ने जीता था। 2018 का जो है चेन्नई सुपर किंग्स ने जीता था। 2017 का जो है ये भी मुंबई इंडियंस ने जीता था। 2017, 19 और 20 तीनों जो है मुंबई इंडियंस ने जीता है। एंड चेन्नई सुपर किंग्स ने जो है अपना लास्ट खिताब जीता था 2021 में, याद रखिएगा। एंड 2022 का खिताब किसने जीता था? गुजरात टाइटंस ने। इसके बाद देखते हैं यहाँ पर हम अगला प्रश्न है। अच्छा हाँ, एक चीज़ और इंपॉर्टेंट आपको बतानी है कि देखो इस बार जो प्लेऑफ्स मैच खेले जा रहे थे आईपीएल के, वहाँ पर देखो जो डॉट बॉल का जो सिंबल था ना, उसकी जगह पे जो है एक ट्री का सिंबल बन के यानी ग्राफिक बन के आ जा रहा था सामने। तो इससे आपको क्या याद रखना है, अगर आपसे एग्जाम में पूछा जाए कि वह ट्री ग्राफिक जो है किस लिए आ रहा है, क्या उसके मायने हैं, तो यहाँ पर देखिए बीसीसीआई ने क्लियर कह दिया है कि जितने भी प्लेऑफ्स में डॉट बॉल्स खेले जाएंगे, हर एक डॉट डॉट बॉल्स के ऊपर जो है 500 ट्रीज हमारे पूरे देश में लगाए जाएंगे। एक dot balls is equal to 500 trees, याद रखिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट है ये, काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग चीज़ है ये। एंड आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है कि ग्राफिक जो आ रहा था ट्रीज़ का वो कितने पेड़ को लगाने के लिए आ रहा है या फिर क्यों आ रहा था, ठीक है। तो 500 ट्रीज जो है एवरी डॉट बॉल्स में, एवरी डॉट बॉल्स पे लगाए जाएंगे प्लेऑफ्स मैचेस में, ठीक है। सिर्फ प्लेऑफ मैचेस जो खेले जाएंगे ना, जो मान लो कि पहले तो लीग मैचेस चलते हैं, उसके बाद जो क्वालिफायर होता है, एलिमिनेटर होता है, उन सब की बात हो रही है यहाँ पे। इसके बाद देखो वर्ष 2023 में आईपीएल का कौन सा संस्करण था, तो एडिशन कौन सा था आईपीएल 2023 का, तो यहाँ पर देखो सिक्सटीन्थ एडिशन था ये, ऑप्शन सी सही हो जाएगा। आईपीएल 2023 में सिक्सटीन्थ एडिशन खेला गया, 2022 में पंद्रहवां था। एंड फर्स्ट सीजन कब खेला गया था, तो ये जो है 2008 में हुआ था, ठीक है, फर्स्ट एडिशन 2008 में। आईपीएल 2023 में कितनी टीमों ने भाग लिया, तो कितनी टीमों ने भाग लिया है आईपीएल 2023 में, टोटल 10 टीमों ने पार्टिसिपेट किया है यहाँ पर। वो 10 टीमें कौन कौन सी है वो हम आगे देखेंगे। यहाँ पर देखिए सभी टीम्स के नाम लिखे गए हैं, उनके कैप्टन्स के नाम लिखे गए हैं उसके सामने। गुजरात टाइटंस की कप्तानी की हार्दिक पांड्या ने, लखनऊ सुपर जायंट्स केएल राहुल, हालांकि ये चोटिल हो गए बीच में, लेकिन इनकी जगह पे कप्तानी किसने की, कृणाल पांड्या ने, जो कि हार्दिक पांड्या के भाई हैं। राजस्थान रॉयल्स के कैप्टन थे संजू सैमसन, चेन्नई सुपर किंग्स के एम एस धोनी, दिल्ली कैपिटल्स के डेविड वार्नर, कोलकाता नाइट राइडर्स के नीतीश राणा ने कप्तानी की है इस बार, पहले श्रेयस अय्यर थे बने हुए, लेकिन वो भी चोटिल हैं, उस वजह से नीतीश राणा ने किया। मुंबई इंडियंस रोहित शर्मा, पंजाब किंग्स के कैप्टन थे इस बार शिखर धवन, सनराइजर्स हैदराबाद के कैप्टन थे एडन मार्करम, ठीक है। एंड आरसीबी की कप्तानी की है फैफ डुप्लेसिस ने, याद रखिएगा। <clears throat> अच्छा, फैफ डुप्लेसिस की बात करें तो इस सीजन का जो है सबसे लंबा छक्का इन्होंने नहीं लगाया है 115 मीटर का। फैफ डुप्लेसी का नाम जब आपको याद रखना है, longest six of the season किसने लगाया है, फैफ डुप्लेसी ने। इसके बाद देखते हैं Which company has been the title sponsor of IPL 2023? IPL 2023 का टाइटल स्पॉन्सर कौन सी कंपनी रही है? तो ये सबको पता है, टाटा है, याद रखिएगा, ऑप्शन भी सही हो जाएगा। 2022 एंड 2023 दोनों साल के लिए जो है आईपीएल का स्पॉन्सर जो है टाटा ही रहा है, मोस्ट इंपॉर्टेंट। इससे पहले जो वीवो था, वीवो से जो है आप जो है टाटा हो गया, आपने देखा भी होगा Tata आईपीएल Tata आईपीएल करके लिखा होता है सभी जगह, टाटा आईपीएल 2023, उससे आप याद रख सकते हैं, काफ़ी ईजी है। इसके बाद देखो who won the man of the match award in the final of IPL 2023। ये इंपॉर्टेंट क्यों है? देखो आईपीएल मैच खेले गए किस किस टीम के बीच में, तो वो थी यहाँ पे Chennai Super Kings and Gujarat Titans. दोनों टीम में बहुत अच्छे खिलाड़ियों ने, काफ़ी प्लेयर जो है अच्छा परफॉर्मेंस उन्होंने किया, लेकिन डेविन कॉनवे, इनका नाम जरूर याद रखें, डेविन कॉनवे जो कि चेन्नई सुपर किंग्स के ओपनर हैं, इन्हें जो है फाइनल मैच में मैन ऑफ द मैच का अवार्ड दिया गया है। तो देखो ये प्रश्न भी एग्जाम में बहुत ज़्यादा पूछा जाता है कि फाइनल मैच में मैन ऑफ द मैच किसे मिला था, डेविन कॉनवे, याद रखिएगा। एंड बात करें यहाँ पर हम, तो इन्होंने काफ़ी अच्छी पारी खेली है फाइनल मैच में। देखो इन्होंने 25 या कितने, हाँ 25 शायद गेंदें खेली हैं एंड 47 रन इन्होंने बताए बनाए हैं, ठीक है, ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। आगे देखिए, who won the orange cap in IPL 2023। तो आईपीएल 2023 में ऑरेंज कैप किसने जीता? ऑरेंज कैप किस खिलाड़ी को मिलता है? जो एक सीजन में सबसे ज़्यादा रन बनाते हैं ना, उनको मिलता है ऑरेंज कैप, एंड जो सबसे ज़्यादा विकेट्स लेते हैं उनको मिलता है पर्पल कैप। तो इस बार का ऑरेंज कैप मिला है शुभमन गिल। आप सबको पता होगा काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस इस बार शुभमन गिल ने किया है, काफ़ी ज़्यादा रन इन्होंने बनाए हैं, वो हम देखेंगे कितने रन बनाए हैं। तो यहाँ पर आपको याद रखना है ऑरेंज कैप, कैप जो है आईपीएल 2023 का मिला है शुभमन गिल को, ऑप्शन डी सही हो जाएगा। तो यहाँ पर देखो शुभमन गिल जो है इन्होंने टोटल 890 रन्स बनाए हैं, 17 इनिंग्स खेले हैं इन्होंने, टोटल फाइनल तक पहुंचे, 17 इनिंग्स खेले एंड 890 रन्स इन्होंने बनाए, 3 सेंचुरीज भी लगाई इन्होंने इस बार, याद रखिएगा। एंड हाईएस्ट फोर्स जो है इन्होंने ही मारा है, ये भी याद रखना है, ठीक है। सबसे ज़्यादा चौके किसने मारे हैं? शुभमन गिल ने। 3 सेंचुरीज भी इन्होंने लगाई है, ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, पूछा जा सकता है कि शुभमन गिल ने आईपीएल 2023 में कितनी सेंचुरीज लगाई है, तो ये आपको याद रखना है। देखो एग्जाम में ना आजकल कुछ भी पूछ लिया जाता है, तो सभी फैक्ट्स इंपॉर्टेंट है। फिर इसके बाद कि पर्पल कैप किस खिलाड़ी ने जीता है, तो पर्पल कैप मिला है इस बार मोहम्मद शमी को, याद रखिएगा। मोहम्मद शमी भी गुजरात टाइटंस के लिए ही खेलते हैं, शुभमन गिल भी गुजरात टाइटंस के ही प्लेयर हैं, ठीक है। तो यहाँ पर याद रखिए मोहम्मद शमी जो पर्पल कैप जीते हैं and orange cap Shubman Gill. Mohammed Shami ने कितने विकेट्स लिए हैं ये पूछ लिया जाता है कि पर्पल कैप जीता है ना मोहम्मद शमी ने, उन्होंने टोटल कितने विकेट्स लिए हैं, तो देखो इन्होंने टोटल विकेट्स लिए हैं 28, 17 मैचेस खेले, 28 विकेट्स इन्होंने लिया है। इनके बाद जो है राशिद खान थे, ठीक है, 27 विकेट्स के साथ। एंड इनकी के पीछे जो है मोहित शर्मा थे, जिन्होंने कल काफ़ी अच्छी गेंदबाजी की, लेकिन लास्ट ओवर में जो उन्होंने लास्ट के 2 बॉल्स पे एक सिक्स और जो फोर खाया ना, उसके बाद जो है चेन्नई सुपर किंग्स जो है हारती हुई मैच जीत गई, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है। सर जडेजा ने काफ़ी अच्छी पारी खेली कल।
अगर आप अपने मैच नहीं देखा है तो आप जाके आप हाईलाइट देखो, क्योंकि मैच जो है ना रात में हो रहा था, ठीक है, तो बहुत लोग सो गए थे। इसके बाद देखते हैं who won the most valuable player award in IPL 2023। IPL 2023 में सबसे मूल्यवान खिलाड़ी ये जो है किसको मिला है पुरस्कार? ये मिला है शुभमन गिल को ही, याद रखिएगा, ऑप्शन सी सही हो जाएगा। तो यहाँ पर देखो orange cap and most valuable player, ये दोनों आपका जो है मैच हो गया, ठीक है, शुभमन गिल याद रखना है। अच्छा, दो तीन चीज़ें जो है ना काफ़ी कॉमन है। देखो कि यहाँ पे शुभमन गिल का नाम आपके लिए आ गया important, most valuable player and orange cap. अच्छा, एक चीज़ और और याद रख सकते हो, पहला मैच जो है इस सीजन का किस टीम के बीच खेला गया था? सीएसके एंड गुजरात टाइटंस के बीच, ठीक है। लास्ट मैच भी जो है सीएसके एंड गुजरात टाइटंस के बीच में ही खेला गया। कौन से स्टेडियम में खेला गया था पहला मैच? वो भी नरेंद्र मोदी स्टेडियम में ही था। आखिरी मैच भी जो है नरेंद्र मोदी स्टेडियम में ही खेला गया है, ठीक है। यहाँ पे देखो लिखा हुआ है शुभमन गिल के बारे में कुछ कि इन्होंने तीन सेंचुरीज, तीन हाफ सेंचुरीज लगाए हैं, थर्टी थ्री सिक्सेस लगाए हैं, एटी फाइव फोर्स लगाए हैं। काफ़ी अच्छी इस बार बैटिंग इन्होंने की है, एट नाइन्टी रन टोटल इन्होंने बनाए, तो याद रख सकते हैं, ठीक है। आगे देखते हैं, इसके बाद है आईपीएल 2023 में emerging player of the season का अवार्ड किसे मिला है? तो emerging player of the season का अवार्ड मिलता है किसी भी युवा प्लेयर को। तो ये देखो इस बार मिला है यशस्वी जायसवाल को, ऑप्शन भी सही हो जाएगा। राजस्थान रॉयल्स के ओपनर हैं यशस्वी जायसवाल एंड इन्होंने इस बार काफ़ी अच्छी बैटिंग की है। टोटल इन्होंने देखो 625 रन्स बनाए हैं 14 मैचेस में एंड एक शतक भी लगाया था मुंबई इंडियंस के खिलाफ। एंड इस शतक के बाद जो है ये फोर्थ यंगेस्ट प्लेयर बन गए थे सेंचुरी लगाने वाले आईपीएल में, ये भी आप याद रख सकते हैं। अच्छा, यहाँ पे नाम आपको दिख रहा होगा रिंकू सिंह। रिंकू सिंह जो इस बार काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में रहे हैं, काफ़ी अच्छी बल्लेबाजी इन्होंने की है केकेआर के लिए इस बार। यहाँ पर देख लेते हैं रिंकू सिंह के बारे में। आपको एक मैच याद होगा केकेआर एंड गुजरात टाइटंस के बीच, जब फाइनल ओवर में 29 रन्स चाहिए थे, तो उसके बाद जो है रिंकू सिंह को एक सिंगल मिलता है एंड इसके बाद जो है पाँच बॉल्स पे अट्ठाईस रन चाहिए थे। उसके बाद जो इन्होंने पाँच गेंदों में पाँच सिक्सेस लगाए, ठीक है, उस वजह से जो है केकेआर उस मैच को जीता था एंड इस वजह से काफ़ी ज़्यादा खबर में रहे हैं रिंकू सिंह, तो इनका नाम जरूर याद रखिएगा। एंड इन्होंने किस बॉलर को लगाए थे पाँच छक्के, तो हैं यश दयाल जो कि गुजरात टाइटंस के बॉलर हैं, ठीक है। आगे देखते हैं आईपीएल 2023 में फ्ले फेयर प्ले अवार्ड किस टीम को मिला है? तो देखो फेयर प्ले अवार्ड जो है ना टीम को मिलता है खेल भावना को बनाए रखने के लिए कि कौन सी टीम जो है उन्होंने अपनी खेल भावना को बनाए रखा है, यानी किसी प्लेयर से लड़ाई नहीं हुई है इस तरह से। इस बार तो देखो काफ़ी ज़्यादा लड़ाइयाँ भी हुई है आईपीएल मैचेस में, काफ़ी ज़्यादा प्लेयर्स आपस में भिड़े हैं, लेकिन दिल्ली कैपिटल्स दिल्ली कैपिटल्स को इस बार मिला है फेयर प्ले अवार्ड आईपीएल 2023 का, याद रखिएगा। दिल्ली कैपिटल्स के कैप्टन कौन है इस बार? डेविड वार्नर थे, ठीक है।
आगे देखिए, आईपीएल 2023 के बाद किस खिलाड़ी ने संन्यास की घोषणा की है? तो यहाँ पर ऑप्शंस में दिख रहे हैं M S Dhoni. M S Dhoni देखो अभी मना कर दिया, ठीक है। उन्होंने कहा है कि अभी मेरे पास काफ़ी समय है, छः सात महीने सोचने का, उसके बाद जो है मैं डिसीजन लूँगा। तो अब उन्होंने ऐसा भी कहा है कि हो सकता है मैं नेक्स्ट सीजन भी खेलूँ। तो ये जो है, जो एम एस धोनी के फैंस हैं उनके लिए काफ़ी अच्छी खुशखबरी है, तो आप इसे ध्यान दीजिए थोड़ा सा। एंड बात करें यहाँ पर अंबाती रायडू, इनका जो है लास्ट आईपीएल सीजन था, तो इन्होंने इस बार जो है संन्यास ले लिया है आईपीएल से। अंबाती रायडू सीएसके के लिए खेले, काफ़ी अच्छे प्लेयर है, कल भी अच्छी बल्लेबाजी की, कम स्कोर लगाए, लेकिन काफ़ी अच्छा बैटिंग इन्होंने इफेक्ट डाला अपने टीम के लिए, ठीक है। तो ऑप्शन भी सही हो जाएगा। एंड देखो अच्छा एक चीज़ और, सबसे ज़्यादा अगर बात करें आईपीएल फाइनल्स जीतने वाले खिलाड़ियों के, वो कौन है? तो रोहित शर्मा पाँच टाइटल जीत चुके हैं चेन्नई सुपर किंग्स के लिए। एंड एक टाइटल इन्होंने जीता था जब डेक्कन चार्जर्स के लिए खेलते थे ना, बहुत पहले की बात कर रहा हूँ, स्टार्टिंग में, तब उन्होंने खिताब जीता था, ठीक है। तो डेक्कन चार्जर्स के लिए एक जीता था एंड मुंबई इंडियंस के लिए पाँच, टोटल हो गए छः। इसके बाद सेकंड नंबर पर अंबाती रायडू ही हैं जो छः खिताब जीत चुके हैं। थर्ड पर है हार्दिक पांड्या, चार पे, पाँचवें, चार पे हैं किरण पोलार्ड एंड पाँचवें पे हैं एम एस धोनी। इन्होंने तो सी एस के के लिए ही खेला है एंड सारी ट्रॉफी जो है सी एस के के लिए ही जीता है एम एस धोनी ने, ठीक है। आगे देखिए, सबसे ज़्यादा बार आईपीएल का खिताब किस टीम ने जीता है? तो पहले आंसर होता था मुंबई इंडियंस, लेकिन अब जो इसमें बदलाव आ चुका है, अब जो है सीएसके भी साथ में होगा, तो A and B both, option D जो है ये हो जाएगा, क्योंकि मुंबई इंडियंस एंड सीएसके दोनों ने पांच खिताब जीत लिए हैं। फिर यहाँ पर है देखो, जो भी हमने पीछे फैक्ट्स डिस्कस किए ना, उन सबको मैंने एक जगह पे लिख दिया है, तो यहाँ पर एक बार देख लेते हैं। आईपीएल 2023 का होस्ट कंट्री इंडिया, क्योंकि बीच में कभी-कभी यूएई में भी आयोजित हुआ है ना आईपीएल, तो इस वजह से मैंने यहाँ पे लिख दिया, ठीक है। एडिशन था सोलहवां, टीम्स टोटल पार्टिसिपेट किए यहाँ पे दस, टोटल मैचेस खेले गए सेवेंटी फोर। फाइनल मैच जो है नरेंद्र मोदी स्टेडियम में खेला गया अहमदाबाद गुजरात में। चैंपियन टीम इस बार बनी है सीएसके, जिसका पांचवा खिताब है आईपीएल का, बीस करोड़ का कैश प्राइज इन्हें मिला है। रनर अप टीम रही है गुजरात टाइटंस, इन्हें जो है कैश प्राइज मिला है 12.5 करोड़ का, यानी साढ़े बारह करोड़ इन्हें मिले हैं, ठीक है, हारने वाले को। Orange cap Shubman Gill, total eight ninety run इन्होंने बनाए हैं, आठ सौ नब्बे रन गुजरात टाइटंस के खिलाड़ी हैं। Purple cap Mohammed Shami, 28 wickets लिए हैं, गुजरात टाइटंस के लिए खेले। Most valuable player Shubman Gill, याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। Emerging player award Yashasvi Jaiswal Rajasthan Royals के लिए खेले हैं। प्लेयर ऑफ द मैच मिला है फाइनल मैच में, जो फाइनल मैच हुआ ना गुजरात टाइटंस एंड सीएसके के बीच में, वहां पर प्लेयर ऑफ द मैच मिला है डेविन कॉनवे को। इस बार के स्पॉन्सर थी टाटा, याद रख सकते हैं। एंड एक फेयर प्ले अवार्ड मैंने बता ही दिया, दिल्ली कैपिटल्स को मिला है। आइए आगे देखते हैं।
यहाँ पर देखो कुछ रिकॉर्ड्स वाले प्रश्न हैं। Who became the highest wicket taker in the history of IPL? IPL के इतिहास में सबसे अधिक विकेट लेने वाले गेंदबाज कौन बने हैं? तो इनसे पहले थे डीजे ब्रावो, लेकिन अब जो है नंबर वन पे चले गए हैं युजवेंद्र चहल। याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है ये, युजवेंद्र चहल की बात हो रही है यहाँ पे, तो ऑप्शन बी सही हो जाएगा। ठीक है, बात करें यहाँ पर हम युजवेंद्र चहल जो है इनके टोटल विकेट्स हो गए हैं 184, डीजे ब्रावो के थे 183, जिसके साथ जो है हाईएस्ट विकेट टेकर थे अभी तक के आईपीएल के, लेकिन अब जो है चहल इनसे आगे निकल चुके हैं। ठीक है, तो नंबर वन पे चहल है, नंबर टू पर है ब्रावो, नंबर थ्री पर है पीयूष चावला, नंबर फोर पे अमित मिश्रा, नंबर फाइव पे है रविचंद्रन अश्विन, याद रखिएगा। फिर है who create the record of fastest fifty in IPL history. तो फास्टेस्ट फिफ्टी किसने लगा दिया है आईपीएल इतिहास का? तो ये जो है यशस्वी जायसवाल हैं, ऑप्शन सी सही हो जाएगा, याद रखिएगा। इनसे पहले यह रिकॉर्ड था केएल राहुल के नाम पे, जो कि रिकॉर्ड अब तोड़ दिया है यशस्वी जायसवाल ने। इन्होंने मात्र तेरह गेंदों में अर्धशतक लगा दिया है, याद रखिएगा। के के आर के खिलाफ इन्होंने काफ़ी शानदार बैटिंग की थी। इनसे पहले यह रिकॉर्ड किसके नाम था? केएल राहुल के नाम, चौदह बॉल में इन्होंने लगाया था। ठीक है, याद रखिएगा। चलिए आगे देखते हैं। इसके बाद है आईपीएल में सबसे तेज 6000 रन पूरे करने वाले बल्लेबाज कौन बने हैं? Who has become the fastest batsman to reach the six thousand run mark in the IPL? तो यह है डेविड वार्नर, ऑप्शन सी सही हो जाएगा। इस बार दिल्ली कैपिटल्स के लिए खेल रहे थे एंड यहाँ देखो इन्होंने काफ़ी कम मैचेस में 6000 रन पूरे कर लिए हैं, तो यह फास्टेस्ट बैट्समैन बन गए हैं 6000 रन बनाने वाले। वैसे 6000 रन देखो दो प्लेयर्स और ने भी बना रखा है पहले, विराट कोहली एंड शिखर धवन, लेकिन फास्टेस्ट की बात करें तो वो जो है डेविड वार्नर ने लगाया है। यहाँ पर देखो वार्नर ने टोटल 165 इनिंग्स खेले हैं 6000 रन बनाने के लिए। यहाँ पर आप देख सकते हो कोहली ने 188 खेला था एंड 199 खेला था धवन ने, तो फास्टेस्ट 6000 रन डेविड वार्नर। इसके बाद है आईपीएल में सबसे तेज 100 विकेट लेने वाले खिलाड़ी कौन बने हैं? 100 विकेट्स फास्टेस्ट प्लेयर कौन बने हैं लेने वाले आईपीएल में? यह है कगिसो रबाडा, ऑप्शन डी सही हो जाएगा, याद रखिएगा। 100 सबसे तेज आईपीएल के विकेट्स लिए हैं कगिसो रबाडा ने। इस बार जो है पंजाब किंग्स के लिए यह खेल रहे थे, याद रखिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। इनसे पहले यह रिकॉर्ड जो है लसित मलिंगा के नाम था। लसित मलिंगा ने देखो टोटल 70 मैचेस में जो है ना 100 विकेट्स लिए थे, लेकिन कगिसो रबाडा ने जो है 64 मैचेस खेले हैं एंड 100 विकेट्स इन्होंने ले लिया है, तो ये आपको याद रखना है। इसके बाद यहाँ पर देखो हाँ फास्टेस्ट जो बॉलर है हंड्रेड विकेट्स लेने वाले उनके नाम है कगिसो रबाडा नंबर वन पे है, लसित मलिंगा जो है नंबर टू पे, भुवनेश्वर कुमार नंबर थ्री पे हैं, देख सकते हो। फिर देखो यहाँ पर आईपीएल के कुछ रिकॉर्ड जो हमने पीछे डिस्कस किए हैं, यशस्वी जायसवाल फास्टेस्ट फिफ्टी लगाने वाले आईपीएल के बन गए हैं तेरह बॉल्स में। कगिसो रबाडा जो है फास्टेस्ट प्लेयर बने हंड्रेड विकेट्स लेने वाले। डेविड वार्नर जो है फास्टेस्ट बैट्समैन बन गए हैं छः हज़ार रन बनाने वाले। अच्छा क्रिस गेल के पास जो है ना सबसे हाईएस्ट इंडिविजुअल स्कोर बनाने का रिकॉर्ड है, इन्होंने 175 रन्स बनाए थे, ठीक है, अकेले प्लेयर जो 175 रन्स बना चुका है, तो वह जो है यह हाईएस्ट इंडिविजुअल स्कोरर हैं आईपीएल के अभी तक, क्रिस गेल, याद रखिएगा।
एंड बात करें यहाँ पे तो मुंबई एंड सीएसके जो है दोनों हाईएस्ट नंबर ऑफ टूर्नामेंट जीतने वाली टीम बन गई है, पांच टाइटल्स दोनों टीमों ने जीत लिया है। अच्छा, यहाँ पे राशिद खान है, देखो राशिद खान जो है ट्वेंटी फोर ईयर्स ओल्ड हैं एंड इन्होंने अपने करियर का हाईएस्ट स्कोर लगाया था, ठीक है, काफ़ी अच्छी बैटिंग की थी इन्होंने मुंबई इंडियंस के खिलाफ, सेवेंटी नाइन not out गए थे, दस छक्के लगाए थे इन्होंने। एंड यह जो है किसी भी नंबर एट पे जो बल्लेबाज करने आते हैं ना आईपीएल में, यह जो है हाईएस्ट स्कोर है किसी भी बल्लेबाज के द्वारा आईपीएल हिस्ट्री में जो नंबर एट पे बल्लेबाजी करने आए हैं आज तक। फिर यहाँ पर देखो आईपीएल 2023 का जो है जो नीलामी हुई वहाँ पर सबसे महंगा खिलाड़ी कौन बना, यहाँ पे 2023 लिख लेना, ठीक है। तो ऑप्शन सी सही है, सैम करन। वैसे मैं पीडीएफ में लिख दूंगा। तो आईपीएल 2023 ऑक्शन के सबसे मोस्ट एक्सपेंसिव खिलाड़ी कौन बने हैं? सैम करन। किस टीम ने खरीदा है सैम करन को? तो यह जो है इन्हें लिया है पंजाब किंग्स ने। कितने में लिया था? साढ़े अठारह करोड़, एटीन पॉइंट फाइव करोड़, ठीक है, याद रखिएगा। एंड ये जो है आईपीएल इतिहास के सबसे महंगे खिलाड़ी बन गए हैं ऑक्शन में बिकने वाले। इनसे पहले जो है क्रिस मॉरिस के नाम यह रिकॉर्ड था, वह सबसे ज़्यादा एक्सपेंसिव प्लेयर थे अभी तक आईपीएल में, लेकिन अब जो है सैम करन हो गए हैं, याद रखिएगा। पंजाब किंग्स ने खरीदा था साढ़े अठारह करोड़ देकर। इसके बाद देखो फिर यहाँ पर आईपीएल एक्सपेंसिव प्लेयर्स की बात करें तो नंबर वन पे सैम करन है इस बार के, इस बार की बात हो रही है। नंबर टू पे कैमरून ग्रीन, ये सब ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, चलो आगे देखते हैं। Who is the captain of Royal Challengers Bangalore in IPL 2023? RCB काफ़ी ज़्यादा खबर में रहती है विराट कोहली की वजह से, लेकिन विराट कोहली नहीं है कैप्टन आरसीबी के, अब कौन है? फैफ डु प्लेसी हैं, याद रखिएगा। ऑप्शन भी सही हो जाएगा। मैंने बताया ना इस बार का हाईएस्ट सिक्स फैफ डु प्लेसी नहीं लगाया है। बाकी यहाँ पे कैप्टन्स लिखे हुए एक बार आप देख सकते हो, वैसे मैंने पीछे आपको बता दिया है। Who become first wicket keeper to complete 200 dismissals in IPL? IPL में 2000 डिसमिसल्स करने वाले फर्स्ट विकेट कीपर कौन बने? तो ये हैं हमारे माही महेंद्र सिंह धोनी। ऑप्शन भी सही हो जाएगा, याद रखिएगा। एंड यहाँ पर आप देख सकते हो दो हज़ार सॉरी दो सौ डिसमिसल्स इन्होंने किए हैं। नंबर टू पे दिनेश कार्तिक है वन एटी सेवन डिसमिसल्स के साथ। नंबर थ्री पे एवी डिविलियर्स हैं, अब तो इन्होंने संन्यास भी ले लिया है। The first match of IPL 2023 was played between which two teams? तो मैंने आपको पीछे बताया ना, गुजरात टाइटंस एंड सीएसके के बीच पहला मैच भी खेला गया एंड आखिरी मैच भी खेला गया। किस स्टेडियम में खेला गया? नरेंद्र मोदी स्टेडियम में, जो कि गुजरात के अहमदाबाद में है, याद रखिएगा। पहला मैच कब खेला गया था? डेट पूछा था एग्जाम में, थर्टी वन मार्च को खेला गया था, ठीक है। समाप्त कब हुआ? ट्वेंटी नाइन मई को। कब होना था? ट्वेंटी एट मई को होना था ना, लेकिन बारिश हुई, बाद में जो रिजर्व डे कराया गया ट्वेंटी नाइन मई को, ठीक है। स्टेडियम यहाँ पे लिखा हुआ है नरेंद्र मोदी स्टेडियम, जो कि विश्व का सबसे बड़ा क्रिकेट स्टेडियम है। थर्ड लार्जेस्ट क्रिकेट स्टेडियम मैंने बता ही दिया, जयपुर में बन रहा है। सेकंड का पता ही आपको, मेलबर्न क्रिकेट ग्राउंड ऑस्ट्रेलिया वाला। फिर देखो, अच्छा एक इंपॉर्टेंट फैक्ट है कि सनराइजर्स हैदराबाद के जो हैरी ब्रुक है ना, उन्होंने इस बार का जो है इस आईपीएल सीजन का फर्स्ट हंड्रेड लगाया था केकेआर के खिलाफ। ये आप याद रख सकते हो। आपसे पूछा जा सकता है दो हज़ार तेईस आईपीएल का जो है फर्स्ट सेंचुरी किसने लगाया, तो ये हैरी ब्रुक, जो कि सनराइजर्स हैदराबाद के लिए खेल रहे थे।
फिर यहाँ पर देखो आईपीएल 2022 को रिवाइज कर लेते हैं एक बार फटाफट। होस्ट कंट्री रहा है इंडिया, पंद्रहवां एडिशन था, दस टीमों ने खेला, टोटल मैचेस खेले गए सेवेंटी फोर। फाइनल मैच इसका भी हुआ था नरेंद्र मोदी स्टेडियम में ही। एंड चैंपियन इस बार बनी थी गुजरात टाइटंस, याद है ना आपको, फर्स्ट टाइटल इन्होंने जीता था, बीस करोड़ का कैश प्राइज। रनर अप रही थी राजस्थान रॉयल्स, फाइनल में हार गई थी राजस्थान रॉयल्स, साढ़े बारह करोड़ का कैश प्राइज मिला। ऑरेंज कैप पिछली बार मिला था जोस बटलर को, पर्पल कैप मिला था युजवेंद्र चहल को, मोस्ट वैल्यूएबल प्लेयर मिला था जोस बटलर को ही, इमर्जिंग प्लेयर अवार्ड मिला था उमरान मलिक को। एंड पिछली बार की भी स्पॉन्सर थी कौन सी, टाटा ही थी, याद रखिएगा। फिर इसके बाद देखो जो आईपीएल 2022 के कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स यहाँ पर भी हैं, जो फर्स्ट मैचेस खेले गए थे सीएसके एंड केकेआर के बीच वानखेड़े स्टेडियम मुंबई में 26 मार्च 2022 को, ठीक है। फाइनल मैच हुआ था 29 मई 2022 को and Gujarat and Rajasthan Royals के बीच जो है यह हुआ था, ठीक है, याद रखिएगा। एंड बात करें यहाँ पर number of total matches 74 खेले गए थे, मोस्ट सिक्सेस ये भी याद नहीं रखना है आपको। Who has become the first captain to play 100 matches in IPL, तो ये है Mahendra Singh Dhoni. Who has become the first batsman to hit 300 sixes in IPL, तो ये है Chris Gayle. And who has become the first team to win 100 matches in IPL, तो ये है मुंबई इंडियंस। फिर इसके बाद हम रिवाइज करेंगे वीमेन प्रीमियर लीग हुआ ना भी आईपीएल की तरह ही वीमेन का भी प्रीमियर लीग हुआ 2023 में। तो यहाँ पर देखो होस्ट कंट्री इंडिया ही रहा है, फर्स्ट एडिशन था ये, पांच टीमों ने पार्टिसिपेट किया था, टोटल मैचेस खिलाए गए 22। फाइनल मैच खेला गया ब्रेबॉर्न क्रिकेट स्टेडियम जो कि मुंबई महाराष्ट्र में है। चैंपियन बनी मुंबई इंडियंस, महिलाओं की बात हो रही है, ठीक है। फर्स्ट टाइटल जीता इन्होंने, फर्स्ट एडिशन भी था, सिक्स करोड़ का कैश प्राइज इन्हें मिला। रनर अप टीम रही दिल्ली कैपिटल्स, थ्री करोड़ का कैश प्राइज मिला, ठीक है। ऑरेंज कैप मेग लैनिंग को दिल्ली कैपिटल्स के लिए खेल रही थी। पर पर्पल कैप मिला है हेले मैथ्यूज को, मुंबई इंडियंस के लिए खेल रही थी। मोस्ट वैल्यूएबल प्लेयर मिला है हेली मैथ्यूज को ही। इमर्जिंग प्लेयर अवार्ड मिला है यस्तिका भाटिया को, टाटा जो है इसका भी स्पॉन्सर रहा है। एंड फाइनल मैच में प्लेयर ऑफ द मैच बात करें वो मिला है नेट स्कीवर को, स्काइवर को, जो कि मुंबई इंडियंस के लिए खेल रही थी। काफ़ी अच्छा बल्लेबाजी इन्होंने फाइनल मैच में किया था नेट स्काइवर ने। तो आज की वीडियो में इतना ही। अब आपके लिए आगे एक इंटरेस्टिंग प्रश्न, which team has not won a single IPL title? किस टीम ने अभी तक आईपीएल का एक भी खिताब नहीं जीता है? आपके पास ऑप्शन है आरसीबी, पंजाब किंग्स, दिल्ली कैपिटल्स या फिर ऑल ऑफ द अबव। इसका उत्तर नीचे कमेंट बॉक्स में लिखिए। पीडीएफ के लिए क्या करेंगे, टेलीग्राम चैनल पे जाके Indo Pathshala सर्च करिए, वहां पर आपको बिल्कुल मुफ्त में सभी वीडियोस की पीडीएफ प्रोवाइड कराई जाती है। So thank you for watching video, thank you so much.